Hello everyone, welcome back to our channel Born With Kids आज हम इस वीडियो में UKG के strengths के लिए maps की एक worksheet देखने वाले हैं जो की उनके exam point of view से बहुत ही important है To let's start the worksheet, see question number first, filling in the blanks Means कि ये number की जो series है, blanks में वो complete करनी है जैसे 11, 12, then 13, 14, 15, ओके इस टाइब से ऐसे ही ये first series है, second way 25, then 26, 27 इस टाइब से Next, 49, 50, 51, 52 ऐसे, छीक है, इस तरीके से Next is circle the smallest number, इसमें A में 3 numbers हैं हमारे पास 7, 8 and 6, smallest, smallest मतलब जो सबसे छोटा है इनमें, उसे circle करना है तो ये ऐसे, next आप B में देखे, 4, 5 and 8, तो इसमें 4 है 12, 13 and 17, तो इसमें 12 है, next आप देखे, 22, 25 and 28, तो इसमें 22 है इस type से आपको circle करते ना है, see the next one, circle the biggest number अब जस्ट उसका opposite है, पहले बाले में smallest number को circle करना था, इसमें biggest number को हमें circle करना है biggest means जो सबसे बड़ा है, तो 25, 27 and 29 में से हमें पता है 29 जो है, वो सबसे बड़ा है next आप देखे, 25, 29 and 38, तो इसमें 38 सबसे बड़ा है, next आप देखे, 11, 17 and 19, तो 19 is the biggest number here next is 44, 47 and 49, तो 49 जो है, वो biggest है, next देखे, put the sign, तो sign की एक अलग से भी worksheets, worksheets मैंने बनाई हुई है, चैनल पर वो भी आप देख सकते हैं, sign के क्या मतलब होते हैं, देखे, simple है, यह is equal to मतलब जब दोनों sides के number same होते हैं, और इन में जिसकी तरफ आपके arrow का मूँ open होगा, खुला हुआ होगा, वो होगा bigger number और जिसकी तरफ बंद होगा, वो होगा हमारा smaller number, for example, 5 and 7, तो smallest number की तरफ बंद रहेगा, और bigger की तरफ open रहेगा, ऐसे, 23, 25 में से, again ऐसे, 38, 39 में से भी 39 बड़ा है, तो इस टाइप से, next आप देखे, count and add, count करने है, फिर उनको add करना है, 1, 2 and 3, तो आप यहाँ जाएं तो 3 लिख सकते हैं, and 1 and 2, ठीक है, तो add करने के लिए, सबसे best way होता है, आप इन सब को एक साथ count कर सकते हैं, जैसे, 1, 2, 3, 4 and 5, इस तरीके से आपको यहाँ पे 5 फिल कर देना है, ओकी, next ऐसे आपको triangles count करनी है, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7, इस टेप से, ठीक है, ऐसे stars आपको count करने है, 1, 2, 1, 2, 3, 4, ठीक है, तो यहाँ 4 है, यहाँ 2 है, और एक साथ जब आप इन ही count करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ओकी, next आप देखे, match the object with suitable numbers, यहाँ देखे, एक pattern है, 25, 26 और उसके बाद क्या आएगा, 27, तो 27 कहाँ है हमारा, here it is, तो इस तरीके से match कर देंगे, next आप देखे, 30, 40, उसके बाद क्या आएगा, 50, तो इसके साथ match कर देंगे, next आप देखे, 2, 4, and then 6, 90, 80, अब यह backward counting हाँ पर चल रही है, 70, इसके साथ match कर देंगे, next आप देखे, subtract, subtract के भी questions आते हैं, 5-1, तो इसके लिए आप 5 sticks draw कर सकते हैं, या fingers पे भी आप कर सकते हैं, जो pattern आपको सही लगता है, जो method आप उसके recording कीजिए, यहाँ हम 5 lines draw कर सकते हैं, 1, 2, 3, 4, and 5, अब जब हम इसे cut करेंगे, then we have, एक cut कर दी, 1, 2, 3, 4, ऐसे ही, 3 sticks में से 2 cut करने पर, 1, and 5 sticks में से, again हमने आप यह हम 4 बना दते हैं, क्योंकि वन वाला हमने कर लिया है, न, 1, 2, 3, 4, 5 में से 4 cut करने पर, 1, ओके, तो यह थी हमारी आज की maths की work sheet, I hope आपको अच्छी लगी होगी, मिलते हैं अगले video में, thank you so much for watching,